अस्सलाम वालेकुम class today's our topic is about heat production in birds and mammals. अब क्लास हमने यहाँ पे हीट प्रोडक्शन देखनी है, यानी कि जब भी क्या होगा, हमारे पास ऐसी सिचुएशन होगी, विंटर सीज़न होगा, तो बर्ड्स और मैमल्स जो उनसे हैं वो हीट प्रोडक्शन किस तरह करते हैं। अब क्लास क्योंकि बर्ड्स और मैमल्स क्या होते हैं, एंडोथर्म होते हैं। एंडोथर्म यानी कि वो क्या करते हैं, अपने बॉडी की हीट जनरेट करते हैं और क्लास वही भी हीट जो सी होती है उसको क्या करते हैं, पूरी बॉडी के टिश्यू में, ऑर्गन में डिस्पर्स करते हैं, यानी कि फैला देते हैं। अब क्लास हमारे पास हमारे पास होता क्या है, बर्ड्स और मैमल्स जो उनसे वो जनरेट करते हैं हीट, यानी कि थर्मोजेनेसिस करते हैं, हीट प्रोडक्शन करते हैं। थर्मोजेनेसिस का मतलब होता है हीट प्रोडक्शन। किस तरह, मसल कॉन्ट्रैक्शन से एटीपीएस पंप एंजाइम यूज़ करके, उसके बाद हमारे पास आ जाता है ऑक्सीडेशन ऑफ फैटी एसिड करके इन ब्राउन फैट, यानी कि जो उनकी बॉडी के अंदर फैट होता है, ब्राउन फैट, उसका कलर ब्राउन होता है, इस वजह से उसे ब्राउन फैट बोलते हैं। उसके अंदर ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो वो फैटी एसिड में कन्वर्ट होता है और मेटाबॉलिक प्रोसेस से। ये सारे क्लास वन बाय वन हम इसमें स्टडी करेंगे। अब क्लास कभी भी जब भी हमारे पास मसल सेल जब भी कंट्रैक्ट करते हैं तो मसल सेल किससे बने होते हैं, एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट से बने होते हैं। फिलामेंट हमारे पास थ्रेड लाइक होते हैं, धागे टाइप होते हैं। तो उन्होंने कहा ये एक्टिन और फिलामेंट जैसे ही मसल कंट्रैक्ट करते हैं, एक्टिन और फिलामेंट, एक्टिन और मायोसिन जो उनसे फिलामेंट्स होते हैं वो एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करते हैं और हाइड्रोलाइसिस होती है एटीपी की। हाइड्रोलाइसिस जैसे ही होगी तो हमारे पास क्या होगी, हीट जनरेट होगी। अब क्लास हाइड्रोलाइसिस का क्या मतलब होता है कि वाटर का मालिक्यूल जो सा है वो ऐड होगा, जैसे ही वाटर का मॉलिक्यूल ऐड होगा साथ ही हमारे पास क्या होगा, हीट जनरेट होगी। अब क्लास ये जो हीट जनरेट हुई है ये बॉडी ने खुद जनरेट किया और ये दो काम करने के लिए इस्तेमाल होगी, नंबर वन वॉलेंट्री के प्रोसेस के लिए और नंबर टू इनवॉलेंट्री प्रोसेस के लिए। अब क्लास उन्होंने कहा वॉलेंट्री रनिंग, फ्लाइंग, जंपिंग, उन्होंने कहा ये आ जाता है इसमें। और जो क्लास इनवॉलेंट्री प्रोसेस होते हैं उसमें आ जाता है मस्कुलर वर्क आ जाता है, जैसे शिवरिंग। शिवरिंग का मतलब होता है कांपना। शिवरिंग करने से, कांपने से क्या होती है, हीट जनरेट होती है और इस हीट को हम लोग क्या कहेंगे, शिवरिंग थर्मोजेनेसिस बोलते हैं। अब क्लास ये हीट जनरेट करते हैं एंशियंट एवोल्यूशनरी ओरिजिन एंजाइम से, यानी कि क्लास हीट जो सी है वो जनरेट होती है उन एंजाइम से जो कि क्या है, एंशियंट है, और वो क्या है, और जो हमारे पास एवोल्यूशनरी ओरिजिन है उनका, यानी कि क्या हुआ है क्लास एंशियंट में वो बने थे, यानी कि कदीम वक्त में, और अब उनके अंदर क्या हुआ है, उनके अंदर एवोल्यूशन हुई। अब क्लास ये एटीपेज पंप जो सा होता है ये कहाँ पे प्रेजेंट, ये एंजाइम जो से होते हैं ये प्लाज्मा डिफरेंट सेल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होते हैं। और जब भी क्लास बॉडी हमारे पास कूल होती है यानी कि विंटर में, तो उसको क्या करना है, हीट प्रोडक्शन करनी है। वो किस तरह करेगा, एटीपेज पंप यूज़ करके। तो इन्होंने कहा जैसे ही बॉडी कूल होगी। अब उसने क्या करना है, जो हमारे पास होते हैं थायराइड ग्लैंड होंगे, वो क्या रिलीज़ करेंगे, वो थायरॉक्सिन रिलीज़ करेंगे। अब क्लास थायरॉक्सिन थायरॉक्सिन जिस तरह ही रिलीज़ होंगे थायराइड ग्लैंड में से, थायराइड थायरॉक्सिन रिलीज़ होने की वजह से परमेबिलिटी जो सी होती है सेल की सोडियम आयन के लिए वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी और सेल के अंदर से जो सोडियम आयन होगा वो लीक कर जाएगा। यानी कि क्लास ये हमारे पास सेल मेम्ब्रेन है, इसके बाहर जो है ये आउटसाइड मैंने दिखाया हुआ है कि सोडियम अरेंज हुए हुए हैं। अब क्लास क्या हुआ है हमारे पास, जैसे ही थायरॉक्सिन जो सा रिलीज हुए, जो सेल मेम्ब्रेन है वो परमिएबल हो गई है सोडियम आयन के लिए। अब सेल मेम्ब्रेन से सोडियम आयन जो से वो अंदर लीक आउट होना शुरू हो जाएंगे। अब क्लास एटीपी पेज जो सा होता है वो क्विकली क्या करेगा, अपनी सेल मेम्ब्रेन को बैलेंस रखने के लिए दोनों आयंस को, इन सोडियम आयन को फ़ौरन क्या करेगा, दोबारा बाहर भेजेगा। अब क्लास उसके लिए उसे एनर्जी चाहिए और वो एनर्जी वो कहाँ से लेगा, एटीपी को हाइड्रोलाइज करके लेगा। और क्लास इन्होंने क्या है, एटीपी हाइड्रोलाइज रिलीज करेगा एनर्जी और क्लास ये जो हमारे पास एनर्जी प्रोड्यूस होगी ये आगे बॉडी यूज़ करेगी। तो क्लास यही हमारे पास यहाँ पर डेफिनेशन है। इन्होंने कहा जब भी हार्मोन की वजह से कोई भी हीट प्रोडक्शन होती है उसको हम लोग कहते हैं नॉन शिवरिंग थर्मोजेनेसिस। अभी हम लोगों ने शिवरिंग पढ़ा था, ये हमारे पास आ जाता है पूरा नॉन शिवरिंग थर्मोजेनेसिस, यानी कि जो भी हमारे पास हार्मोनल हीट प्रोडक्शन होगी उसको हम लोग कहेंगे non shivering thermogenesis. Next class हमारे पास आ जाता है ब्राउन फैट। अब class brown fat new born mammals के अंदर कोल्ड क्लाइमेट के अंदर रहने वाले और जो मैमल्स हाइबरनेट करते हैं उनके अंदर ब्राउन फैट प्रेजेंट होता है। अब क्लास इसका कलर जो सा होता है वो ब्राउन क्यों होता है, क्योंकि इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है और आयरन कंटेनिंग साइटोक्रोम्स प्रेजेंट होते हैं। और क्लास ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है, ये रिब्स के और शोल्डर के नीचे प्रेजेंट होता है, रिब्स के नीचे प्रेजेंट होता है और शोल्डर के ऊपर प्रेजेंट होता है। अब जब भी क्लास उसको हीट चाहिए, ब्राउन फैट क्या करेंगे, ऑक्सीडाइज करेंगे अपने, क्योंकि ये फैट है इसके अंदर क्या है, फैटी एसिड है, ऑक्सीडाइज करेंगे। ऑक्सीडाइज का मतलब होता है ऑक्सीजन ऐड करवाएंगे फैटी एसिड के अंदर, फ़ौरन जो सी है वो लार्ज हीट जो सी है वो प्रोड्यूस होगी in the form of ATP. अब ये एटीपी जो सी है इसके साथ ही ब्लड फ्लो हो रहा होगा, ये blood flow passes to fat, fat से पास जब हो रहा होगा तो फैट से जो है वो ब्लड के अंदर ये हीट जो सी है वो डिफ्यूज़ कर देगी। अब ब्लड के साथ साथ ये पूरी बॉडी के अंदर जो है वो हीट मूव करेगी, जिससे पूरी बॉडी क्या होगी, वार्म रहेगी। अब क्लास हमारे पास एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड, मैमल जो उनसे होते हैं उनका उनके पास स्पेशलाइज सेल होते हैं और ब्रेन का एक पार्ट होता है जिसको हम कहते हैं हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस रिलीज करते हैं इन सेल्स को। अब ये ही सेल्स क्या करते हैं, ये कंट्रोल करते हैं थर्मोरेगुलेशन। और इसके क्लास दो एरियाज होते हैं, एक को कहते हैं हीटिंग सेंटर और एक को कहते हैं कूलिंग सेंटर। अब क्लास कंट्रोल सेंटर जो उनसे नंबर वन चीज़ जो कंट्रोल करते हैं वो है vasodilation of blood vessels. Vasodilation of blood vessel का मतलब होता है wideness of your blood vessel, यानी कि ब्लड वेसल जो सी होती है वो वाइड हो जाती हैं, थोड़ी ओपन हो जाती हैं। और क्लास इसको स्मूथ मसल जो कि आर्टरीज और वेन के अंदर प्रेजेंट होते हैं वो कंट्रोल कर रहे होते हैं, जबकि ये उसके ऊपर डिपेंड कर रही होती है। जबकि क्लास स्वेटिंग होती है और पेंटिंग, ये तो दोनों पता है। अब क्लास हमारे पास आ जाता है हीटिंग सेंटर में, हमारे पास आ जाता है कंट्रोल वेस्को कंट्रक्शन। इसका मतलब है इसमें क्या होंगी, जो सी ब्लड वेसल है वो ओपन होंगी और जो इसमें होंगी हमारे पास जो सा है या हीटिंग सेंटर में जो ब्लड वेसल्स हैं वो क्लोज होगी। और उन्होंने कहा कौन सी वाली ब्लड वेसल सुप्राफेशियल सुपरफेशियल क्लास कौन सी? वो जो हमारे सरफेस के ऊपर प्रेजेंट होंगी बॉडी सरफेस पे। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है। अब क्लास क्योंकि ज़्यादा जब भी हमारे पास क्या होती है ये हीटिंग सेंटर क्या करते हैं? ये हेयर और फर की इरेक्शन करते हैं। यानी कि क्लास बॉडी को जब भी हीट चाहिए होगी, जो हेयर होंगे या फर होंगे ऑर्गेनिज्म की बॉडी के ऊपर, वो स्किन सरफेस से एलिवेट कर जाएँगे, यानी कि थोड़े से ऊपर की तरफ़ मूव कर जाएँगे। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है shivering and non shivering thermogenesis जो हम पीछे पढ़ के आए हैं, वो भी हमारे पास हीटिंग सेंटर ही कंट्रोल करते हैं, क्योंकि इन सबसे हीट प्रोड्यूस करती है और इन सबसे हमारे पास जो सी है वो कूलिंग कूलिंग के लिए क्या यूज़ करते हैं, ये सारे प्रोसेसेस यूज़ करते हैं। अब क्लास कूलिंग हमारे पास सेंटर हो या फिर हीटिंग सेंटर हो, इन दोनों को बॉडी किस तरह एक्टिवेट करती है with the help of feedback mechanism. Feedback mechanism हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, जिसके अंदर क्या होता है, एक सेंसर होता है, सेंसर कंट्रोल सेंटर को सिग्नल पहुंचाता है, कंट्रोल सेंटर आगे से रिस्पॉन्स करता है। तो क्लास ये हमारे पास दो कंट्रोल सेंटर्स हैं। अब क्या होता है क्लास एज अ सेंसर कौन काम कर रहा होता है, न्यूरो रिसेप्टर काम कर रहा होता है। जब भी for example class neuro receptor sense करता है कि बाहर का टेम्परेचर कैसा है, जैसे फॉर एग्जांपल ज़्यादा अगर वार्म है, गर्म है, तो वार्म न्यूरो रिसेप्टर फ़ौरन क्या किसको एक्साइट कर देंगे, वो कूलिंग सेंटर को एक्साइट करेंगे और क्लास उनमें ये वाले प्रोसेस स्टार्ट हो जाएँगे। जबकि हमारे पास जो हीट हीट सेंटर होंगे उनको क्या कर देंगे, इनहिबिट यानी कि स्टॉप कर देंगे। क्लास विंटर में बहुत सारे हमारे पास एंडोथर्म्स मैमल्स जो उनसे होते हैं वो क्या करते हैं, वो हाइबरनेशन में चले जाते हैं। अब क्लास हाइबरनेशन में होता क्या है, हाइबरनेशन में होता है कि उनका मेटाबॉलिक रेट जो है वो स्लो हो जाता है, उनकी उनकी ब्रीथिंग और जो सा हार्ट रेट होगा वो भी वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगा। और क्लास उन्होंने कहा हाइबरनेशन में ऑर्गेनिज्म जब जा रहा होता है तो दो काम करता है, एक अपनी बॉडी के का फैट जो सा होता है वो इकट्ठा करना शुरू कर देता है, दूसरा क्लास जो से हमारे पास होते हैं लॉन्ग विंटर पेल्ट बनाना शुरू कर देता है। अब क्लास पेल्ट का मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था, पेल्ट का मतलब होता है स्किन के ऊपर जो ढेर सारे हेयर होते हैं, गुच्छे होते हैं बालों के, उसको कहते हैं पेल्ट। और क्लास ये क्या करते हैं, फिर ऑर्गेनिज्म जो सा है उसके पास फैट जो सा है वो प्रेजेंट होता है जिसे हम ब्राउन फैट कहते हैं। अब क्लास उन्होंने कहा है क्योंकि विंटर्स में हमारे पास क्या हो जाती है, डे लेंथ जो सी है वो कम हो जाती है। उन्होंने कहा डे लेंथ कम होने से हमारे पास फैट डेपोजिशन और साथ में फर, फर प्रोडक्शन जो सी है वो और भी ज़्यादा हो जाएगी। अब क्लास जिस तरह विंटर में हम लोग हाइबर एनिमल्स हाइबरनेशन करते हैं, इस तरह क्लास एस्टिवेशन जो है वो किस में करते हैं, समर में करते हैं। समर में जब भी हॉट टेम्परेचर होता है उसको कोप करने के लिए एस्टिवेशन में ऑर्गेनिज्म जाता है। अब क्लास ये बिल्कुल जैसे मैंने अभी हाइबरनेशन बताया सारी सिचुएशन वैसी ही होती है, बस फ़र्क इतना होता है कि जो सा बॉडी टेम्परेचर है वो नॉर्मल रहता है। इसमें बॉडी टेम्परेचर जो है वो हाइबरनेशन में ड्रॉप कर जाता है, इस वजह से नॉर्मल रहता है क्योंकि समर होती है तो बॉडी टेम्परेचर इक्वल रहता है। इस वजह से क्लास हम इनको ट्रू हाइबरनेट ऑर्गेनिज्म नहीं बोल सकते, क्योंकि ये क्या करते हैं, ट्रू हाइबरनेशन वाली ये सिचुएशन नहीं होती, ये एस्टिवेशन की सिचुएशन होती है, क्योंकि इसमें क्या होता है बॉडी टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल रहेगा। विंटर्स में इस विंटर्स होते हैं, इस वजह से वो क्या करते हैं अपने बॉडी टेम्परेचर हाइबरनेशन में ड्रॉप करके अपने इन्वायरमेंट के इक्वल लेके आते हैं। अब क्लास इन्होंने कहा है कि ये वाले मैमल्स क्या करते हैं, ये long period of elevated temperature, यानी कि एलिवेटेड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, यानी कि गर्मियों का टेम्परेचर जो उनसा होता है उसका लॉन्ग पीरियड होता है, उसमें सर्वाइव करने के लिए एस्टिवेशन में चले जाते हैं एंड डिमिनिश वाटर सप्लाईज, क्योंकि इस सिचुएशन में क्या होता है, गर्मियों में वाटर की सप्लाई जो उनसी होती है वो भी क्या हो जाती है, डिमिनिश हो जाती है, यानी कि ख़त्म हो जाती है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है, नेक्स्ट टॉपिक है control of water and solute. अब क्लास उन्होंने कहा है वाटर और सल्यूट को जब भी क्लास कंट्रोल कर रहे होते हैं डिफरेंट प्रोसेस से, उसको हम कहते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। और क्लास एक्सक्रीशन भी हम लोगों ने इससे पढ़ना है। अब क्लास एक्सक्रीशन किससे कहते हैं, बॉडी से जो waste material out of the body move करते हैं उनको हम कहते हैं, उस प्रोसेस को हम एक्सक्रीशन कहते हैं। अब क्लास एक्सक्रीशन में क्या जो मटेरियल जो उनसे एक्सक्रीट आउट होता है बॉडी से, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट होती है, कार्बोहाइड्रेट होती हैं, वाटर होते हैं, एक्सेस नाइट्रोजन और सोल्यूट के पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं। अब क्लास ऑस्मो रेगुलेशन में दो तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं, नंबर वन है ऑस्मो कन्फॉर्मर्स, नंबर टू है ऑस्मो रेगुलेटर्स। ऑस्मो कन्फॉर्मर्स क्लास वो होते हैं जिन, जिनका क्या होता है, osmotic concentration equal to that of the medium, यानी कि क्लास इनका एनिमल का जो मीडियन का मतलब है एनिमल का इन्वायरमेंट। तो इन्होंने कहा ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन जो सी है ऑर्गेनिज्म के अंदर वो बिल्कुल उसके इन्वायरमेंट की तरह होती है, यानी कि वाटर की और सॉल्ट की कंसंट्रेशन जो सी होगी क्लास ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर वो बिल्कुल वैसी होगी जैसे इन्वायरमेंट के अंदर होगी। इस वजह से क्लास ऑस्मो कन्फॉर्मर्स को ज़्यादा जो है वो ऑस्मो रेगुलेशन करने की ज़रूरत नहीं होती, जबकि क्लास ऑस्मो रेगुलेटर जो उनसे होते हैं ये जो उनसे होते हैं बार बार मेंटेन कर रहे होते हैं, इस वजह से इसका नाम होता है रेगुलेट कर रहे होते हैं, इस वजह से इनको ऑस्मो रेगुलेशन रेगुलेटर बोलते हैं। इनकी क्लास ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन जो उनसी है इन्वायरमेंट की वो चेंज होती रहती है, जिसकी वजह से क्लास इनको अपने बॉडी के अंदर चेंजेस लाने पड़ते हैं ताकि ये अपने इन्वायरमेंटल फ्लूइड के साथ जो उनसे वो मैच कर सके। तो क्लास ये जो उनसे होता है अपना बॉडी फ्लूइड जो उनसे बार बार मेंटेन करते रहते हैं, इस वजह से हम इनको कहते हैं ऑस्मो रेगुलेटर्स। अब क्लास हमारे पास उन्होंने कहा कुछ एनिमल्स वो होते हैं जो सी वाटर के अंदर रहते हैं। सी वाटर यानी कि सॉल्ट ज़्यादा होता है और वाटर कम होता है। जब भी क्लास बाहर के एनवायरनमेंट में सॉल्ट ज़्यादा होगा, बॉडी के अंदर जो उनसे कम होगा, और बाहर के एनवायरनमेंट में वाटर कम होगा, बॉडी ने अपने अंदर ज़्यादा मेंटेन करना होता है, उसको हम कहते हैं हाइपो ऑस्मोटिक कंडीशन, यानी कि बॉडी के बाहर सॉल्ट ज़्यादा होगा और बॉडी के अंदर सॉल्ट क्या होगा, कम होगा, उसे कहते हैं हाइपो ऑस्मोटिक कंडीशन। और क्लास ये वाले ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर बहुत सारे मैकेनिज्म होते हैं ताकि वो क्या करें, वाटर को कंजर्व कर सकें, क्योंकि पानी क्या होता है, कम होता है और इनमें डिहाइड्रेशन होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो ये क्या कोशिश करते हैं कि वाटर को सेव कर सकें और डिहाइड्रेशन से बच सकें। नेक्स्ट क्लास फ्रेश वाटर जो उनसे एनिमल्स होते हैं, या वो उनके अंदर क्या होता है, वो हाई हाइपर ऑस्मोटिक होते हैं, वो वो हाइपो ऑस्मोटिक थे और ये हाइपर ऑस्मोटिक है। इनमें सॉल्ट क्या होता है, कम होता है और वाटर ज़्यादा होता है। अब क्लास हमारे पास है, अब क्लास हमारे पास जो लैंड पे एनिमल्स रहते हैं, उन्होंने कहा उनके अंदर high high concentration of water in their body fluid.
than air उन्होंने कहा इनकी बॉडी के अंदर ज़्यादा वाटर होता है एयर की निस्बत। तो क्लास ये क्या करते हैं ये क्या करते हैं वाटर जो सा होता है उसको इवेपोरेट करते हैं एक्स्ट्रा वाटर को। और क्लास दूसरा एक तो वो एक्स्ट्रा वाटर इवेपोरेट भी हो जाता है, दूसरा जो एक्स्ट्रा वाटर किस तरह ये एक्सक्रीट आउट करते हैं, उन्होंने कहा वो क्या करते हैं, जब भी उनको वेस्ट को बाहर बॉडी के अंदर से डिपॉजिट करना होता है out of the body move करवाना होता है, वो तो वो क्या करते हैं large amount of water use करते हैं इसके लिए। अब क्लास उन्होंने कहा इनवर्टिब्रेट के हम लोग एक्सक्रीटरी सिस्टम स्टडी करने लगे हैं। उन्होंने कहा क्लास इनकी बहुत ज़्यादा रेंज होती है हैबिटाट की। ये जो इक्वेटिक इनवर्टिब्रेट्स होते हैं have a wide range of media यानी कि डिफरेंट इन्वायरमेंट में रहते हैं। ये फ्रेश वाटर से लेकर क्लास हाइपर सिलाइन वाटर तक रहते हैं। हाइपर सिलाइन जहाँ पे सॉल्ट जो सा होता है, जिन लेक्स में बहुत ज़्यादा होता है। हाइपर सिलाइन यानी कि हाइपर ज़्यादा सिलाइन का मतलब होता है सॉल्टेड वाटर उस वहाँ तक ये प्रेजेंट होते हैं। अब क्लास जो मेरीन इनवर्टिब्रेट्स होते हैं, मेरीन जिनके अंदर क्या होता है, हमारे पास सॉल्ट जो सा होता है वो ज़्यादा होता है और वाटर क्या होता है, कम होता है। उन्होंने कहा ये क्या होते हैं, ये हमारे पास इनकी इन ऑर्गेनिज्म की क्लास मेरीन इनवर्टिब्रेट्स की ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन बिल्कुल वैसी होती है जैसे सी वाटर की होती है। यानी कि क्लास ये क्या होते हैं, ऑस्मो ऑस्मो कन्फॉर्मर्स होते हैं। इन्हें क्लास ऑस्मो रेगुलेटर्स की तरह किसी मैकेनिज्म की की ज़रूरत नहीं होती अपना बॉडी टेम्परेचर बॉडी फ्लूइड जो है वो मेंटेन करने के लिए। जो फ्रेश वाटर इनवर्टिब्रेट्स होते हैं क्लास इनके अंदर वाटर ज़्यादा होता है और सॉल्ट क्या होता है, कम होता है। इस वजह से क्लास ये ऑस्मो रेगुलेटर्स होते हैं। ये क्या करते हैं, वाटर जो एक्स्ट्रा गेन हो रहा होता है बार बार उसको एलिमिनेट करते हैं एज यूरिया। अब क्लास ये जो ऑस्मो कन्फॉर्मर्स होते हैं इनके पास क्योंकि कोई मैकेनिज्म वगैरह नहीं होता तो ये क्या करते हैं, उन्होंने कहा है क्लास वाटर और आयन को गेन करते हैं with the help of gills से, ड्रिंकिंग करके या फिर फूड के जरिए, फूड के साथ ही ये वाटर जो है इनके अंदर एंटर हो जाता है। और क्लास जब भी इन्होंने जो वेस्ट है एक्सक्रीट आउट करना होता है तो वो डिफ्यूजन से जो है वो गिल के ज़रिए और या फिर यूराइन से क्या होता है एक्सक्रीट आउट हो जाता है बॉडी से। नेक्स्ट क्लास हमारे पास फ्रेश वाटर इनवर्टिब्रेट्स के बारे में मैं बता रही थी कि ऑस्मो रेगुलेटर होते हैं, वाटर क्योंकि ज़्यादा होता है, सॉल्ट कम होता है, तो ये क्लास एक्स्ट्रा वाटर जो है वो यूराइन में एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। अब क्लास उन्होंने कहा number of invertebrate more or less successfully invaded terrestrial environment. उन्होंने कहा क्लास बहुत सारे इन्वर्टिब्रेट्स ऐसे होते हैं जो सक्सेसफुली टेरेस्ट्रियल इन्वायरमेंट यानी कि लैंड पे क्या कर देते हैं, इन्वेडेड यानी कि उसको अडॉप्ट कर चुके हैं। और क्लास उसके अंदर कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं, उसके अंदर हमारे पास एरिथ्रोपोड्स होते हैं। एरिथ्रोपोड्स के अंदर हमारे पास होते हैं स्पाइडर, इंसेक्ट्स आ जाते हैं, सेंटीपीड्स आ जाते हैं, उसके बाद माइट्स आ जाते हैं। अब क्लास इन्होंने कहा है जो वाटर और आयन बैलेंसिंग करनी है टेरेस्ट्रियल इन्वर्टिब्रेट ने, यानी कि वो वाले इन्वर्टिब्रेट जो लैंड पे रहते हैं वो उनके जो वाटर और आयन को बैलेंस करने का मैकेनिज्म होता है वो वाटर के अंदर रहने वाले इन्वर्टिब्रेट से बिल्कुल डिफरेंट होता है। क्योंकि क्लास लैंड पे रहने वाले उनके पास क्या होता है, वाटर कम होता है और क्लास उनको बार बार वाटर लॉस जो सा होता है वेपोरेशन की वजह से हो रहा होता है, जबकि हमारे पास और some of the invertebrate excretory mechanism and अब क्लास कुछ इन्वर्टिब्रेट्स के एक्सक्रीटरी मैकेनिज्म जो से हैं वो नीचे डिस्कस किए गए हैं। नंबर वन हमारे पास आ जाता है कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल।
अब class contractile vacuole fresh water species के अंदर प्रेजेंट होते हैं। उन्होंने कहा इसमें होता क्या है, इनकी बॉडी की सरफेस के ऊपर जो सेल्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक्स्ट्रा वाटर जो उनसा होता है पंप आउट करते हैं, एक्स्ट्रा वाटर उनमें फिल होता है और वो क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करके उनका out of the body move करवाते हैं। उन्होंने कहा ये क्लास एनर्जी रिक्वायरिंग डिवाइस है, यानी कि इसके लिए एनर्जी यूज़ होती है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है प्रोटोनेफ्रीडिया। प्रोटोनेफ्रीडिया एक एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर है, यानी कि क्लास ऊपर जो सा एक्सक्रीशन के लिए कोई स्ट्रक्चर नहीं था, इस वजह से क्लास ये स्पेशल सेल यूज़ होते थे कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स। जबकि क्लास प्रोटोनेफ्रीडिया एक एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर है, ये तीन कामों के लिए यूज़ होता है, ऑस्मोरेगुलेशन के लिए यानी कि वाटर और सॉल्ट बैलेंस करने के लिए, एक्सक्रीशन के लिए, और किसी किसी ऑर्गेनिज्म में दोनों कामों के लिए, एक्सक्रीशन के लिए भी और साथ में ऑस्मोरेगुलेशन के लिए भी। अब क्लास इन्होंने कहा ये नेफ्रीडियम ही होती है, लेकिन ये अर्लीस्ट टाइप ऑफ नेफ्रीडियम है, यानी कि क्लास इसमें इतनी मॉडिफिकेशन नहीं हुई होती। प्रोटो इस वजह से इसको कहते हैं, प्रोटो का मतलब होता है फर्स्ट, यानी कि फर्स्ट नेफ्रीडिया है किडनी। अब क्लास प्रोटोनेफ्रीडियम डेवलप किसके अंदर होती है, प्लेनेरिया के अंदर होती है। अब क्लास प्रोटोनेफ्रीडियम के अंदर फ्लेम सेल होते हैं। अब इन्होंने कहा है कि ये क्या करते हैं, इसके अंदर बहुत सारी excretory canals, excretory tubes present होती हैं। ये सारी हमारे पास एक्सक्रीटरी ट्यूब्स प्रेजेंट है। उन्होंने कहा ये out of the body open होती है with the help of nephridiopore के जरिए। अब क्लास इन्होंने कहा है हर एक्सक्रीटरी केनाल के अंदर, यानी कि ये जो हमारे पास केनाल है एक छोटी सी हम लोग ले लेते हैं, ये हमारे पास है यहाँ पे, इसको हम ले लेते हैं। तो क्लास इसको अगर हम लोग यहाँ क्लोज करके देखते हैं तो इन्होंने कहा हर केनाल के अंदर फ्लेम सेल जो हैं वो प्रेजेंट होते हैं, यानी कि ये क्या होते हैं, बल्ब लाइक बने होते हैं ऊपर हमारे पास। अब क्लास सारा का सारा इंटरस्टिशियल फ्लूइड जो सा होता है वो हमारे पास यहाँ फ्लेम सेल के अंदर आता है। अब क्लास उन्होंने कहा, और ये बीटिंग सीलिया क्या करता है क्लास, ये फ़ौरन जो है वो बीट करना शुरू कर देता है। अब क्लास उन्होंने कहा बीटिंग सीलिया की वजह से हमारे पास होगा क्या, बीटिंग सीलिया ये पाथ ऑफ फ्लूइड लिखा हुआ है, यानी कि बीटिंग सीलिया इसको प्रोपेल करवाता है आउट ऑफ द बॉडी की तरफ, नेफ्रीडियोपोर से out of the body move करवाता है एक्स्ट्रा वाटर को, यानी कि एक्स्ट्रा वाटर जो है ऑर्गेनिज्म की बॉडी से एक्सक्रीट आउट करता है। अब क्लास उन्होंने क्या फ्लेम सेल सिस्टम जो सा होता है सिर्फ ये क्या कर रहा होता है, ये एक्स्ट्रा वाटर को एक्सक्रीट आउट कर रहा होता है, एक्सेस वाटर को। जो क्लास नाइट्रोजीनियस वेस्ट होता है वो हमारे पास किस तरह वो सिंपल बॉडी की जो सरफेस होगी उससे डिफ्यूज़ हो जाएगा सराउंडिंग वाटर के अंदर, ठीक है। ये सिर्फ वाटर को, एक्सेस वाटर को एक्सक्रीट आउट करने के लिए होता है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है मेटानेफ्रीडिया। अब क्लास मेटानेफ्रीडिया थोड़ी सी एडवांस टाइप है, वो हमारे पास प्रोटोनेफ्रीडिया फर्स्ट थी। अब प्रोटोनेफ्रीडिया और मेटानेफ्रीडिया में फ़र्क क्या है, दोनों की क्लास बहुत ओपन आउटसाइड, यानी कि दोनों आउटसाइड ओपन होते हैं, लेकिन जो मेटानेफ्रीडिया है वो open inside of the body fluid, वो अंदर भी ओपन होती है और क्लास वो मल्टी सेल्यूलर होती है। अब क्लास जो हमारे पास मेटानेफ्रीडिया वो किस में प्रेजेंट होती है, एनिलिड्स यानी कि अर्थवॉर्म में प्रेजेंट होती है। उनकी बॉडी जो सी है क्लास सेगमेंट्स में डिवाइड की होती है। अब क्लास ये हमारे पास सबसे ऊपर अर्थवॉर्म है। अर्थवॉर्म के अगर इस सेगमेंट्स देखा जाए तो उन्होंने कहा है कि हम, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने जो उनसे कुछ सेगमेंट्स जो ये इसके अर्थवॉर्म के जो उनसे हैं वो ओपन करके दिखाए हुए हैं। तो क्लास ये जो उनसे सेगमेंट्स हैं ये इन्होंने दिखाए हुए हैं हमारे पास अर्थवॉर्म की बॉडी के। अब क्लास उन्होंने कहा हर सेगमेंट के पास जो उनसे पेयर ऑफ नेफ्रीडिया प्रेजेंट होगा, यानी कि ये तो क्लास इन्होंने साइड व्यू दिखाया हुआ है। अगर हम यहाँ से देखें तो फ्रंट व्यू है, यानी कि एक सेगमेंट के अंदर दो नेफ्रीडिया हमारे पास प्रेजेंट है।
पेयर ऑफ मेटानेफ्रीडिया प्रेजेंट है। अब क्लास मेटानेफ्रीडिया जो सी है आगे बिगेन किस तरह होगी, with the help of ciliated funnel, यानी कि क्लास एक फनल है, ठीक है, जिसके अंदर क्या लगे हुए हैं, सीलिया लगे हुए हैं, सिलिएटेड फन, फनल, फनल इसको बोलेंगे। और क्लास वो क्लास बॉडी कैविटी से ओपन हो रहा है और एक कॉइल ट्यूब बनी हुई है, ये हमारे पास है, इसको हम कहते हैं नेफ्रोस्टोम बोलते हैं। ये क्लास नेफ्रोस्टोम जो उनसे होते हैं ये कॉइल्ड होते हैं, बाहर इसके सीलिया प्रेजेंट है और ये फिर अंदर तक मूव कर रहे हैं, यानी कि ये अगर पीछे से हम लोग देखें ये नेफ्रोस्टोम मूव कर रहे हैं, ये वाला, ये जो हमारे पास ये पॉइंट है नेफ्रोस्टोम है ये। अब क्लास ये सीलिया जो इसके साथ अटैच है नेफ्रोस्टोम के साथ, ये क्या करेंगे, बीट करेंगे, बीट करेंगे यानी कि क्लास मूवमेंट करेंगे। तो क्लास सारा का सारा फ्लूइड जो है इन ट्यूब ट्यूब्यूल्स के अंदर मूव करेगा। और क्लास जो हमारे पास ये रेड पोर्शन नज़र आ रहा है, ये सारी की सारी कैपिलरीज हैं ये भी। तो क्लास ये जो कैपिलरीज होंगी ये क्या करेंगी, जब हमारे पास नेफ्रोस्टोम के अंदर से फ्लूइड मूव कर रहा होगा ये क्या करेंगे, उस फ्लूइड को रीअब्जॉर्ब कर लेंगी। ये हमारे पास कैपिलरीज हैं। अब क्लास उसके साथ साथ ये आयंस को भी एब्जॉर्ब कर लेंगी। अब क्लास उन्होंने कहा हर सेगमेंट के अंदर एक लार्ज ब्लेडर लगा होता है, ये ब्लेडर है हमारे पास, लार्ज ब्लेडर लगा हुआ है। और क्लास उन्होंने कहा है जो कि ये ब्लेडर जो सा है क्लास और उसके अंदर एक्सक्रीटरी वेस्ट होता है, ये आउट ऑफ द बॉडी जो है वो किस तरह मूव करता है, विद द हेल्प ऑफ हमारे पास होता है नेफ्री नेफ्रीडियोपोर, नेफ्रीडियोपोर के जरिए ये आउट ऑफ द बॉडी हमारे पास जो एक्सक्रीटरी वेस्ट है वो मूव करेगा। तो ये क्लास हमारे पास पूरा स्ट्रक्चर था अर्थवॉर्म का, यानी कि मेटानेफ्रीडिया का। नेक्स्ट क्लास हमारे पास टॉपिक स्टार्ट हो रहा है मैलिग्नेंट ट्यूब्यूल जो है वो स्टार्ट हो गया। अब क्लास इन्होंने कहा ये दो चीज़ों से बनी होती है, एक हमारे पास बनी होती है गट से बनी होती है, दूसरा दूसरा क्लास मालपीगियन ट्यूब्यूल से बनी होती है। ये मालपीगियन ट्यूब्यूल हमारे पास है और क्लास हमारे पास क्या होता है, और ये पूरे जो है गट सिस्टम है। अब क्लास उन्होंने कहा इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं जो हमारे पास मालपीगियन ट्यूब्यूल्स होती हैं, इनके अंदर वाटर, शुगर, अमाइनो एसिड, साथ में सोडियम और पोटाशियम और यूरिक एसिड, ये यूरिक एसिड यानी कि वेस्ट जो सा ऑर्गेनिज्म का होता है, ये सब कुछ जो सा है क्लास इसके अंदर आता है, मालपीगियन ट्यूब्यूल के अंदर आता है। और क्लास किसके जरिए आता है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट के जरिए आता है। अब क्लास हमारे पास जब क्लास गट के अंदर ये जाएगा, गट के अंदर क्या होगा, water, sodium, potassium, sugar, amino acid जो सा होता है वो क्या हो जाता है, रिकवर हो जाता है। और क्लास जो हमारे पास यूरिक एसिड है वो रेक्टम से क्या हो जाएगा, out of the body excrete out हो जाता है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाते हैं कोरल ग्लैंड आ जाते हैं। कोरल ग्लैंड जो उनसे होते हैं अरेक्निड्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब क्लास इन्होंने कहा है क्लास यहाँ पे इन्होंने लेबल नहीं किया हुआ, ये वाली कैविटी होती है। ये क्लास जो सा होता है हमारे पास होता है हेमो हेमोसील होगा। अब क्लास ये हेमोसील के अंदर जो हेमोसोल के अंदर जो सारा का सारा ब्लड होगा उसके अंदर एक्सक्रीटरी वेस्ट होगा, हेमोलिम्फ से आएगा। अब क्लास इनके अंदर जो अरेक्निड्स होते हैं इनके अंदर क्या होता है, जो हमारे पास ब्लड होता है उसको हेमोलिम्फ बोलते हैं। हेमोलिम्फ वाइट कलर का होता है। अब क्लास उन्होंने कहा है जो हेमोलिम्फ होगा वो सारा का सारा जो सा प्रेजेंट होगा उसके अंदर हेमोसोल के अंदर प्रेजेंट होगा। उन्होंने कहा है वहाँ से क्या होगा, वो सारा वेस्ट जो है, जो हेमोलिम्फ होगा हेमोसोल का, वहाँ से मूव मूव ऑन करेगा। और क्लास मूव ऑन करके उन्होंने कहा यहाँ पे पोर्स बने होंगे, ये हमारे पास जो है पोर्स हैं, ठीक है, ये ये हमारे पास हैं proximal end of the legs, यानी कि लेग्स के प्रॉक्सिमल एंड पे पोर्स प्रेजेंट है, या एक होगा या एक से ज़्यादा होंगे, तो ये यहाँ से एक्सक्रीट आउट कर जाएंगे। उन्होंने कहा है क्लास हम लोगों ने एक न्यू स्टडी के मुताबिक जो हमारे पास एरिक्नॉइड्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये फिरोमोन्स भी सक्रीट करते हैं। जो हमारे पास इसके अंदर कॉक्सियल ग्लैंड होते हैं ये क्या करते हैं, ये फिरोमोन्स भी सक्रीट आउट कर रहे होते हैं। और क्लास कुछ इन्होंने कहा है एरेक्नॉइड्स के अंदर जो उनसे हैं वो मालपिगियन ट्यूब्यूल्स जो उनसे हैं वो प्रेजेंट होते हैं कॉक्सियल ग्लैंड की जगह। और उन्होंने कहा है कि कुछ स्पीशीज़ के अंदर क्या होते हैं, जो मालपिगियन ट्यूब्यूल होती हैं वो क्या कर रही होती हैं, सिल्क प्रोडक्शन कर रही होती हैं एक्सक्रीशन की बजाय। तो ये क्लास इसके अंदर सिर्फ इन्होंने इतना ही बताया हुआ है कि ये क्या होगा, जो हमारे पास कैविटी होती है जिसको हम क्या कहते हैं हेमोसील, उसके अंदर सारा हेमोलिम्फ का वेस्ट होता है, वो क्या करेगी, वो जो है वो मूव आउट करवाएगा, ये कॉक्सियल ग्लैंड जो है वो मूव आउट करवाएगा। कहाँ पे मूव आउट करवाएगा, आउट ऑफ the body, और वो वो पोर्स के ज़रिए जो कि प्रेजेंट होते हैं लेग्स के प्रोक्सियल प्रॉक्सिमल एंड पे प्रेजेंट होते हैं, प्रॉक्सिमल जॉइंट के ऊपर लेग्स के, और वो वहाँ से क्या हो जाएंगे, एक्सक्रीट आउट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्लास हमारे पास स्टार्ट हो रहा है एंटीनल एंड मैक्सिलरी ग्लैंड शुरू हो रहा है। अब क्लास इन्होंने कहा है कि कुछ जो उनसे हमारे पास ये क्रस्टेशियन के अंदर होता है, और क्लास कुछ जो उनसे क्रस्टेशियंस होते हैं इन्होंने कहा ये जो उनसे हैं वो गिल के जरिए नाइट्रोजीनियस वेस्ट जो है वो सिंपल उनके पास, जिनके पास वो वाले क्रस्टेशियन जिनके पास गिल्स होते हैं वो नाइट्रोजीनियस वेस्ट जो है वो रिमूव करते हैं out of the body with the help of diffusion. और डिफ्यूजन किस में होते हैं, गिल्स के जरिए जो है वो नाइट्रोजीनियस वेस्ट एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। कुछ क्रस्टेशियन के पास क्लास नाइट्रोजीनियस वेस्ट अमोनिया होता है, और कुछ जो उनसे होते हैं वो यूरिया, लेकिन वो क्लास यूरिया और साथ में यूरिक एसिड भी प्रोड्यूस करते हैं। उन्होंने कहा क्लास जो फ्रेश वाटर के स्पीशी होते हैं, उन्होंने कहा उन्होंने क्या, उन्होंने अपना जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है उसको क्या कर लिया, इवॉल्व कर लिया ताकि अपना आइंस और वाटर जो उनसे एलिमिनेट हो रहे होते हैं वो आइंस जो उनसे होते हैं वो उसके अंदर से ज़्यादा रीअब्जॉर्ब हो और वाटर जो उनसे है वो क्या हो, ज़्यादा एलिमिनेट हो, क्योंकि फ्रेश वाटर के अंदर ज़्यादा वाटर होता है और सॉल्ट क्या होते हैं कम होते हैं, तो वाटर ज़्यादा एलिमिनेट होना चाहिए और जो सॉल्ट है वो कम एलिमिनेट हो। अब क्लास हमारे पास कुछ कुछ क्रस्टेशियंस ऐसे होते हैं जिसके अंदर एंटीनल ग्लैंड और या फिर क्लास हम इनको ग्रीन ग्लैंड भी बोलते हैं, because of the local near because of the location near the antenna and their green colour. इस वजह से क्लास इनको बोलते हैं एंटीनल या फिर ग्रीन ग्लैंड, क्योंकि क्लास एक तो ये ग्रीन कलर के होते हैं और दूसरे ये एंटीना के बिल्कुल पास प्रेजेंट होते हैं। अब क्लास ये एंटीना का जो पोर्शन है, एंटीना के बिल्कुल पास हमारे पास क्या चीज़ प्रेजेंट है, ये हमारे पास एंटीनल ग्लैंड या फिर ग्रीन ग्लैंड जो है वो प्रेजेंट है। उन्होंने कहा ये सारा जो है ये टर्बुलर सिस्टम के अंदर से क्लास हमारे पास जो हेमोकॉइल होगी, यानी कि कैविटी होगी, उसके अंदर से सारा फ्लूइड जो है वो यहाँ पे मूव करेगा। उन्होंने कहा क्लास कुछ जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके अंदर ट्यूब्यूल सिस्टम, ये जो ट्यूबुलर सिस्टम होता है ये काफ़ी लॉन्ग है, उनके अंदर क्या होता है शॉर्ट होता है, ताकि उसमें क्लास क्या होता है आइंस की एब्जॉर्प्शन जो है वो ज़्यादा नहीं होती। लेकिन क्लास फ्रेश वाटर के अंदर उन्होंने कहा ये ट्यूबुलर सिस्टम ज़्यादा लार्ज होना चाहिए ताकि आइंस जो हैं वो ज़्यादा रीअब्जॉर्ब हो और उनको ज़्यादा सरफेस एरिया मिले रीअब्जॉर्ब होने के लिए। और उसके बाद क्लास हमारे पास ब्लेडर में जाएंगे, ब्लेडर से जो है वो एक्सक्रीटरी पोर से out of the body move करेंगे। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाते हैं मैक्सिलरी मैक्सिलरी ग्लैंड आ जाते हैं। अब क्लास ये हमारे पास मैक्सिलरी ग्लैंड है, इसमें होगा क्या, इन्होंने कहा क्लास सराउंडिंग ब्लड से क्या होगा, जितना भी surrounding blood of the hemocoel hemo hemocoel का क्लास जितना भी ब्लड जितना भी हमारे पास वेस्ट होगा उसके अंदर वो सारा का सारा किस में आ जाएगा, वो ट्यूब्यूल में आ जाएगा। इन्होंने कहा है कि प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल के अंदर एंटर होगा। और क्लास इसके अंदर इन्होंने कहा यूराइन जो सा होगा वो मॉडिफाई हो जाएगा, क्योंकि क्या क्लास इसके अंदर रीअब्जॉर्प्शन शुरू होगी सॉल्ट की और वाटर की, और क्लास कुछ सिक्रीशन भी होंगी। ये हमारे पास आ जाता है डिस्टिल प्रॉक्सिमल डिस्टिल ट्यूब्यूल आ जाता है और ये हमारे पास डिस्टिल ट्यूब्यूल आ जाएगा। इसमें क्लास रीअब्जॉर्प्शन भी होगी जितना भी वाटर और आइंस होंगे, और क्लास सिक्रीशंस भी होंगी। देन ये ब्लेडर में मूव करेगा और ब्लेडर से फिर out of the body move करेगा। ब्लेडर के अंदर रेक्टम प्रेजेंट होगा और फिर क्लास यहाँ पे हमारे पास पोर होता है, पोर से out of the body move कर जाएगा। नेक्स्ट क्लास हमारे पास टॉपिक स्टार्ट होगा वर्टिब्रेट एक्सक्रीटरी सिस्टम, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे।